Hello students, welcome to learn economics and law. मेरा नाम प्रियंका वशिष्ठ है, ठीक है। हमने लास्ट क्लास में ऑब्जेक्टिव ऑफ merger ख़त्म कर लिए थे, ठीक है। उसके बाद हम हम मॉड्यूल से कर रहे हैं <coughs> आई थिंक चैप्टर थर्ड है ये, ठीक है। तो अब हमारा नेक्स्ट लेवल है, जो मेरे साथ कर रहे हैं उन्हें पता होगा कि हम कहाँ पर चल रहे हैं। तो आप मॉड्यूल से हम करते हैं हमेशा, ठीक है। मैंने आपको रिव्यू वाली एक वीडियो भी आएगी, ठीक है, आप देखना, उसमें मैंने आपको स्कैनर का रिव्यू दिया, उससे भी आप कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि अब दिसंबर में पेपर आने वाले हैं, तो तैयारी के लिए पुराने ईयर के क्वेश्चन आंसर की किस हिसाब से क्वेश्चन आते हैं और किस हिसाब से आपको करना है वो देखने में आपको आसानी होगी। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा acquisition एंड merger, ठीक है। Were identified as one of the key factor to overcome economic recession, यानी कि 2008 में ट्रोमेटिक वो आई थी, रिसेशन आया था 2008 में रिसेशन आया था, जिसके बारे में आपकी बुक में भी लिखा है आपके मॉड्यूल में। तो यही यही बात कह रहे हैं कि 2008 में एक रिसेशन आया था। उसके बाद क्या लिखा है, New Zealand Trade and Enterprises has conducted a research on corporate during world economic recession. और ये रिसेशन ऐसा नहीं था कि सिर्फ इंडिया में था, ये पूरे वर्ल्ड के लेवल पे था, पूरे देश में ये रिसेशन आया था, इकोनॉमी में एक रिसेशन आया था during world economic recession as to how they adopt strategy to survive during the recession and to succeed subsequently। यानी कि उसमें New Zealand trade and enterprises है जिसने एक रिसर्च बैठाई एक कि इस रिसेशन के दौरान कंपनीज़ ने कैसे अपने आप को मेंटेन रखा, सर्वाइव किया। प्रॉफिट तो देखो भूल जाओ, यदि हुआ तो बहुत अच्छी बात है, पर आपका सर्वाइवल रिसेशन के टाइम में कैसे हुआ, आपने क्या क्या स्ट्रैटेजी अपनाई, उसके बारे में New Zealand trade and enterprises ने एक रिसर्च करी, ठीक है, कि सर्वाइवल कैसे किया उस टाइम पे, रिसेशन जब आया 2008 में तो सर्वाइवल कैसे किया कंपनीज ने। This research focused primarily on 13 companies that were established member of the global Fortune 15 index, यानी कि 13 कंपनीज के ऊपर फोकस करके ये रिसर्च करी गई, ठीक है। ग्लोबली 13 कंपनीज को चुना गया, उनके ऊपर कि इन 13 कंपनीज में रिसेशन के टाइम पे कैसे अपनी स्ट्रैटेजीज अपनाई, क्या क्या किया, उसके बारे में इन्होंने रिसर्च करी। They they were the example of organization that have adopted, survived and prospered during the recession period. यानी कि ये क्या है, एक एग्जाम्पल की तरह फॉलो कर सकती हैं बाकी कंपनियां कि कैसे इन कंपनीज ने रिसेशन के टाइम में अपना सर्वाइवल किया और क्या क्या अपनी स्ट्रैटेजी अपनाई और कैसे कैसे अपने आप को बचा के ग्रोथ करके अपने आप को उस टाइम से निकाल के ले गए, ठीक है। All of the companies studied achieve dramatic increase in growth profitability during the period of economic Downturn और in the following recovery period, यानी कि रिकवरी पीरियड के दौरान और रिसेशन के दौरान कैसे क्या-क्या अपनी तकनीक अपनाई कि अपने आप को ग्रोथ भी करी, प्रॉफिट भी लाए और सर्वाइवल भी किया। These companies were chosen because they exhibit characteristics and strategy that enabled them to achieve success from difficult economic period. ठीक है, उन्होंने कौन-कौन सी उनकी विशेषता बताएंगे, ठीक है, उन्होंने कौन-कौन सी स्ट्रैटेजी अपनाई उस दौरान जिससे वो सर्वाइव भी करे, उन्होंने अपनी ग्रोथ भी करी और प्रॉफिट भी कमाया। ठीक है, the study has identified seven key factors to have greatest impact on firm ability to emerge strongly from the recessionary period. यानी कि सात कीवर्ड फैक्टर्स हैं <clears throat> जो बताए हैं उन्होंने रिसेशन के पीरियड में जो उन्होंने अपनाए हैं। ठीक है, among other key factors they have identified acquisition. Main क्या है? acquisition, यानी कि उसने सातों कीवर्ड में से एक कीवर्ड का नाम लिया acquisition. ठीक है, acquisition, second, acquisition and strategic alliance. Strategic alliance हम पहले कर चुके हैं, ठीक है, मैंने आपको समझा है, मेरा एक शॉर्ट भी है, आप समझ सकते हैं strategic alliance क्या होता है। तो ये कह रहे हैं acquisition किया, परचेज, acquisition यानी कि परचेज किया, और strategic alliance यानी कि एक दूसरे की, ओवरऑल क्या कह रहे हैं, एक दूसरे की मदद करके हमने उस टाइम को काटा, सर्वाइव किया, ना सिर्फ सर्वाइव किया, ग्रोथ करी और अपना प्रॉफिट भी कमाया। कैसे? अकेले यदि आप खड़े रहेंगे तो नहीं कुछ कर सकते, पर सारी कंपनीज ने जिसकी जहाँ जैसे हेल्प हो सकती थी, वो कहते थे ना पहले, बहुत टाइम पहले वो चलता था रुपए, तो जब जब करेंसी नहीं हुआ करती थी तब कैसे काम चलता था, जब करेंसी नहीं होती थी तब क्या होता था। आ, आज की डेट में तो आप कुछ, यदि आपको किसी चीज़ की ज़रूरत है आप जाओगे, पैसे दोगे और ख़रीद के ले आओगे वो चीज़। पर पहले के टाइम में कैसे होता था, जब करेंसी नहीं थी तब कैसे होता था, तब ऐसे होता था, मैं आपको एग्जांपल दे रही हूँ, तब कैसे होता था, आपके घर में चावल है, गेहूँ नहीं है, ठीक है, आपको तो दोनों चाहिए, आपके पड़ोसी के पास गेहूँ है, वो चावल है, गेहूँ नहीं है, तो आपके पास गेहूँ है, उसके पास चावल है, तो आपने क्या करा <coughs> अपने आधे गेहूँ उसको दे दिए, उससे उसके आधे चावल ले लिए, तो आपके पास भी गेहूँ और चावल हो गया और उसके पास भी गेहूँ और चावल हो गया। ऐसी कोई तीसरा बंदा उसके पास कुछ और नहीं है, जो चीज़ आपके पास नहीं है वो उसके पास है, तो आपने क्या करा, अपने गेहूं और चावल में से वो दे दिया उसको, और उसी क्वांटिटी में आपने वो चीज़ उससे ले ली, बेसन ले लिया या दाल ले ली या कुछ भी और चीज़ ले ली, तो आपके पास वो चीज़ भी आ गई। तो इस तरीके से काम पहले चलता था जब करेंसी नहीं होती थी लोगों के पास, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो ऐसे ही क्या होता है, एक दूसरे की हेल्प करके। अब ऐसे ही क्या हो गया, इस strategic alliance में और acquisition में और अमलगमेशन में, merger में हम बेसिकली यही पढ़ रहे हैं कि कैसे हम एक दूसरे की मदद कर सकते हैं। इसमें हम पढ़ रहे हैं हमारी जोग्राफिकल कंस्ट्रक्शन कैसी है, हमारी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट कहाँ पर लग रही है। पीछे हमने पढ़ा यदि हमारी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट किसी ऐसी जगह लग रही है जहाँ पर यदि हम किसी के साथ merger अमलगमेशन कर ले तो हमारी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में हमें ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा, हम अपनी कॉस्ट कम कर पाएंगे। उसके लिए क्या चीज़ इंपॉर्टेंट होती है, कॉस्ट कम करना, ठीक है, अपने रिसोर्सेज को बेहतर तरीके से यूज़ करना और प्रॉफिट कमाना, ठीक है ना। तो वो सब कब होगा, जब आप दूसरे की हेल्प ले पा, अकेले से कुछ नहीं हो सकता। वो कहते हैं ना हर आदमी पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती, तो आप ज़रूरी नहीं आप पूरी तरीके से सक्षम है और दूसरा भी पूरी तरीके से सक्षम नहीं है, तो आप दूसरे की हेल्प करिए, दूसरा आपकी हेल्प करेगा, जो चीज़ आपके पास नहीं है वो दूसरा देगा। यही सब चीज़ अमलगमेशन merger में चलती हैं। यही आपकी 2008 की जो मंदी आई थी, इकोनॉमी में जो मंदी आई थी, उसको डिफाइन करके आपको बताया गया है। ये मैं आपको जो करवा रही हूँ मॉड्यूल से करा रही हूँ, ठीक है। तो इसमें यही बात लिखी है, एक वर्ड हाईलाइट कर लीजिए आप, acquisition, ठीक है, strategic alliance as a key factor. ये क्या थे, Key Factor थे, किसी भी चीज़ की चाबी थे, वो कहते हैं ना ताले की चाबी थे। यानी कि इकोनॉमी में 2008 की जो इकोनॉमी आई थी, जो रिसेशन आया था, उसमें सरवाइव करने के, प्रॉफिट कमाने के और अपने आप को खड़ा रखने के लिए ये सब चीज़, acquisition हो गया, merger हो गया, अमलगमेशन हो गया, strategic alliance हो गया, ये सब चीज़ें एक की की तरह थी, एक चाबी की तरह थी, एक गुरु मंत्र की तरह थी, ठीक है। To overcome economic recession, to strength, refocus and position the company for increase growth and profitability, ठीक है। The study identified that the companies also made acquisition to access new market, यानी कि आपने acquisition करा, दूसरी कंपनी खरीदी या किसी दूसरे सेक्टर में आपने एंट्री करी तो आपके लिए नई मार्केट खुल गई, ठीक है ना। मैंने आपको डिटेल में समझाया हुआ, मेरी सारी वीडियो देखना, उसमें आपको समझ में आएगा। प्रोडक्ट मिला आपको नया जब आपने किसी दूसरी कंपनी के साथ कोई भी एक कॉन्ट्रैक्ट किया, अमलगमेशन करा, merger करा, कुछ भी करा, तो आपके लिए वो उस तरफ भी रास्ता खुला, टेक्नोलॉजी खुली, कस्टमर खुले उस सेक्टर के आपके पास। टैलेंट एट एक्सेलरेटेड पेस, यानी कि आपका जो एक्सेलरेटेड यानी कि बढ़ाना, अपनी स्पीड को बढ़ाना। तो आपने क्या करा, अप, आ, उसको आपने अपनी जो आपकी ग्रोथ थी अपने सेक्टर तक जो लिमिटेड थी, पर आपने acquisition करके, अमलगमेशन करके, merger करके उसको आपने नए नए सेक्टर, नए नए रास्ते, कहते हैं ना, नए नए रास्ते खोले, अपने नई टेक्नोलॉजी अपनाई, नई मार्केट खोली, ठीक है, नए कस्टमर बेस बनाया, ठीक है, ये सब करा। तो उससे क्या हुआ आपका, ये सब कब होगा, जब आप acquisition, merger, अमलगमेशन करेंगे, तो उससे क्या होगा, आपके बिजनेस को एक नई ग्रोथ मिलती है। और ये सब चीज़ें आपकी 2008 की जब economic recession आया तब भी आपका ये सब चीज़ें काम करी, ठीक है। इस पूरे पैराग्राफ में ये आपके मॉड्यूल में दे रखा है, ये कभी भी किसी भी तरीके से पूछा जा सकता है। ये आप एग्जांपल दे सकते हैं कि न्यूजीलैंड ट्रेड एंड एंटरप्राइजेज, इसको अंडरलाइन कर लीजिए, न्यूजीलैंड ट्रेड एंड एंटरप्राइजेज ने ये एग्जांपल दिए थे, तेरह कंपनी की रिसर्च करी थी, ठीक है, तेरह कंपनी पे फोकस करके एक रिसर्च करी थी कि 2008 की मंदी में कैसे आपने सर्वाइव किया, और सर्वाइवल की चाबी क्या थी? सर्वाइवल की चाबी थी आपकी acquisition, merger, amalgamation, strategic alliance, ये सब चीज़ें, ठीक है। तो ये।